Hey guys, this is Abhishek. Guys, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे नाइट्रिक अम्ल के रासायनिक गुण और साथ ही साथ पढ़ेंगे कि सधूम नाइट्रिक अम्ल किसे कहते हैं। सबसे पहले समझते हैं नाइट्रिक अम्ल के रासायनिक गुण यानी chemical properties of nitric acid. Nitric अम्ल का फॉर्मूला होता है HNO3। तो हम नाइट्रिक अम्ल की क्रिया कराएंगे कार्बन से, H2S से और आयोडीन से। ठीक है, सबसे पहले क्रिया कराते हैं कार्बन से। तो जब हमारा नाइट्रिक अम्ल कार्बन से क्रिया करता है तो क्या होता है, नाइट्रिक अम्ल कार्बन को CO2 में ऑक्सीकृत कर देता है। इसके रिएक्शन समझ लेते हैं। ये हमने ले लिया कार्बन प्लस साथ में हमने क्या ले लिया, नाइट्रिक अम्ल, जिसका फॉर्मूला होता है HNO3। जब इन दोनों ने आपस में क्रिया करी तो क्या हुआ, नाइट्रिक अम्ल ने कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत कर दिया। ठीक है, तो इसमें हमारा एक बनती है NO2 plus साथ में हमारा क्या बना CO2 plus साथ में बना हमारा जल। मैं इसको बैलेंस कर देता हूँ, four H N O three, four N O two, C O two plus two H two O. तो जब नाइट्रिक अम्ल ने कार्बन से क्रिया करी तो उसने कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत कर दिया। साथ में हमारी बनी NO2। NO2 होती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और CO2 होती है कार्बन डाइऑक्साइड। साथ ही साथ हमारा क्या बना, जल। अगली है H2S से क्रिया। H2S होता है हाइड्रोजन सल्फाइड। जब हमने नाइट्रिक अम्ल की क्रिया H2S से कराई तो क्या हुआ, नाइट्रिक अम्ल H2S को सल्फर में ऑक्सीकृत कर देता है। रिएक्शन कर लेते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं H2S। H2S का नाम होता है हाइड्रोजन सल्फाइड प्लस इसकी क्रिया कराई किससे, नाइट्रिक एसिड से, HNO3। जब इन दोनों ने आपस में क्रिया करी, एक तो हमारा क्या बना, सल्फर, क्योंकि नाइट्रिक अम्ल ने H2S को सल्फर में ऑक्सीकृत कर दिया था, प्लस साथ में हमारा बना जल जो होता है H2O, plus साथ में बनी हमारी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो होती है हमारी NO2। अगर मैं इसको बैलेंस कर दूं, two H two H two O plus two N O two. ठीक है, तो जब इन दोनों ने आपस में क्रिया करी, हाइड्रोजन सल्फाइड ने और नाइट्रिक अम्ल ने, तो सल्फर बना और साथ ही जल बना और साथ में क्या बनी, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। अगला है आयोडीन से क्रिया। जब हमने नाइट्रिक अम्ल की क्रिया आयोडीन से कराई, गाइस जब हमने आयोडीन से क्रिया कराई ना, तो हमने सांद्र HNO3 लिया, मतलब सांद्र अवस्था ली नाइट्रिक अम्ल की। मैं आपको थ्योरी पढ़ के बताता हूँ। सांद्र HNO3 यानी सांद्र नाइट्रिक अम्ल की क्रिया आयोडीन से कराने पर आयोडीन को आयोडिक अम्ल में ऑक्सीकृत कर देता है। मतलब जब हम सांद्र HNO3 की क्रिया आयोडीन से कराते हैं तो ये जो है हमारा HNO3 ये आयोडीन को आयोडिक अम्ल में ऑक्सीकृत कर देता है। तो रिएक्शन कर लेते हैं। आयोडीन का फॉर्मूला क्या होता है, आई टू प्लस साथ में हमने क्या लिया, नाइट्रिक अम्ल जो होता है हमारा HNO3। जब इन दोनों ने आपस में क्रिया करी तो क्या हुआ, इसने हमारा नाइट्रिक अम्ल ने इसको किस में परिवर्तित कर दिया, सॉरी ऑक्सीकृत कर दिया आयोडिक अम्ल में। आयोडिक अम्ल का फॉर्मूला होता है HIO3, ठीक है, प्लस साथ में बनी हमारा वही नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्लस साथ में बना हमारा जल प्लस H2O, ठीक है। मैं अगर इसको बैलेंस कर दूँ तो यहाँ पर ten H N O three, two H I O three, ten N O two plus four H two O, ये आपकी बैलेंस हो गई। इसमें क्या हुआ, आ, आपका जो ये था नाइट्रिक अम्ल, इसने आयोडीन से क्रिया करके उसको किसमें ऑक्सीकृत कर दिया, आयोडिक अम्ल में। आयोडिक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है, HIO3। साथ में बनी हमारी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और साथ में बना जल, ठीक है। तो इतना हमने कर लिया, हमने नाइट्रिक अम्ल की क्रिया करा दी तीन इनसे, एक कार्बन से, एक H2S से और एक आयोडीन से। अब समझ लेते हैं कि सधूम नाइट्रिक अम्ल किसे कहते हैं। देखो थ्योरी से समझते हैं। वह 98% शुद्ध नाइट्रिक अम्ल जिसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड NO तथा NO2 विलय होते हैं, सधूम नाइट्रिक अम्ल कहलाता है। गाइस, कोई ऐसा नाइट्रिक अम्ल जो 98% शुद्ध है और उसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड NO तथा NO2 विलय होते हैं, उसे हम सधूम नाइट्रिक अम्ल कहते हैं। तो गाइस, आज की वीडियो में हमने Nitric Acid के रासायनिक गुण और सधूम नाइट्रिक अम्ल किसे कहते हैं ये समझा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Thank you for watching.